नमस्कार फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है YouTube channel Disha agriculture academy पर। सो गाइस, आज के लिए आज की न्यूज़ क्या है छत्रपति साहू जी महाराज यूनिवर्सिटी कानपुर की, जानेंगे इस वीडियो पर। तो वीडियो पर एंड तक आप लोग बने रहिएगा। 25 फरवरी से 15 अप्रैल तक विश्वविद्यालय की वार्षिक परीक्षाएं, जी हाँ, सेमेस्टर परीक्षाएं नहीं विद्यार्थियों, वार्षिक परीक्षाएं यानी एनुअल एग्जाम की यहाँ पे एक न्यूज़ आ चुकी है, एक जानकारी प्राप्त हो चुकी है, ठीक है ना। ये न्यूज़ है वार्षिक annual exam Chhatrapati Shahu ji Maharaj university के कब होंगे, ठीक है ना। तो बता दें आप सभी को 125 छात्राओं की संख्या वाले कॉलेज बनेंगे स्क्वाट, यानी सेंटर बन जाएगा 125 छात्राओं की संख्या वाले कॉलेज। पारिश्रमिक भुगतान को लेकर कूटा के पदाधिकारियों में जताई नाराजगी, इन तिथियों पर होंगी परीक्षाएं, यानी बीए की परीक्षा कब होगी आप लोग जानोगे भाई इसी वीडियो में। तो 25 फरवरी से 15 अप्रैल तक के बीच में आपकी बीए के एग्जाम होंगे। बीएससी की बात करेंगे दोबारा मार्च से तीस तेरह अप्रैल तक आपके एग्जाम बीएससी के होंगे। बीकॉम की बात करेंगे 16 मार्च से तेईस सत्ताईस मार्च के बीच में एग्जाम हो जाएंगे भाई, किसके, यहाँ पे बीकॉम के होंगे, ठीक है ना। वहीं पे हम बात करेंगे एमए प्रथम से लेकर के अंतिम वर्ष के अगर हम लोग बात करेंगे, एमए एग्जाम की बात करेंगे हम लोग तो 30 मार्च से 15 अप्रैल तक चलने वाले हैं। वहीं पे एमएससी प्रथम से लेकर के अंतिम वर्ष वाले विद्यार्थियों के बाद 12 मार्च से 31 मार्च तक चलने वाले हैं। एमकॉम प्रथम से लेकर अंतिम वर्ष के 1 अप्रैल से 13 अप्रैल तक। तो ये बेहतरीन जानकारी आपके बीच में आ चुकी है विद्यार्थियों एनुअल एग्जाम्स को लेकर। छत्रपति साहू जी महाराज यूनिवर्सिटी कानपुर ने फाइनली डेट यहाँ पे डिक्लेयर कर दी हैं। बाकी और भी न्यूज़ को बेहतरीन तरीके से जानने के लिए पूरी डिटेल को हम लोग पढ़ लेते हैं एक बार फटाफट के अंदाज में भाई। छत्रपति साहू जी महाराज विश्वविद्यालय व संबद्ध महाविद्यालय में 25 फरवरी से लेकर 15 अप्रैल तक होंगी वार्षिक परीक्षाएं, यानी 25 फरवरी से आपके एग्जाम्स स्टार्ट हो रहे हैं, ठीक है ना। तो ये बड़ी न्यूज़ है सभी विद्यार्थियों के लिए जो एनुअल एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं, ठीक है ना। बिल्कुल फ्रेंड्स, 125 छात्राओं की संख्या वाले कॉलेज को स्वकेंद्र बनाया जाएगा, यानी जिस भी कॉलेज में 125 छात्र हैं या इससे ज़्यादा उन कॉलेज में सेंटर बन जाएगा। यह जानकारी विश्वविद्यालय के सचिव डॉक्टर अनिल कुमार यादव ने बताया। उन्होंने बताया कि हिंदी से पीएचडी करने वाले छात्र यतेंद्र सिंह कुशवाहा को अपनी थीसिस जमा करने के लिए छः माह का समय दिया गया। फर्रुखाबाद स्थित मैजेस्टिक सिंह पीजी कॉलेज में एमबीबीएस की परीक्षा के दौरान कॉलेज को नकल में दोषी पाया गया, तब मुख्य परीक्षा निरस्त करा करके दोबारा परीक्षा कराई गई थी। कॉलेज प्रबंधन का यह भी कहना है कि छात्रों को अतिरिक्त मूल्यांकन में अंक दिए गए हैं, उन्हें हो रही माना जाए, उन्हें सही नहीं माना जाए। तो ये कुछ डिटेल है यहाँ पे आप लोग बेहतरीन तरीके से देख सकते हो कि विद्यार्थियों फिलहाल में अभी बीएससी एजी और एमएससी एजी। अभी जो है बीएससी एजी और एमएससी एजी यूनिवर्सिटी ने इस पर कोई फैसला नहीं लिया कि बीएससी एजी और एमएससी एजी के सेमेस्टर एग्जाम्स कब होंगे। धीरे धीरे समय गुजर रहा है, सत्र बहुत ही ज़्यादा लेट हो रहा है। फाइनली देखते हैं यूनिवर्सिटी का क्या फैसला होगा। जो भी फैसला होगा आपको इसी चैनल पर यूट्यूब के माध्यम से आपको जानकारी प्रोवाइड करा दी जाएगी। इस वीडियो में यहीं तक, नमस्कार।